यार, कल की जो रात थी वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक थी और ये कल का पूरा दिन ही बहुत खतरनाक था। क्यों ऐसा क्या हुआ मेरे साथ? देखिए, ये जो मेरे साथ हुआ है वो कभी ना कभी ना कभी ना कभी आपके साथ भी हुआ होगा। अगर नहीं हुआ है तो कभी ना कभी ना कभी तो होने ही वाला है। तो ऐसा हुआ क्या था? तो देखिए, कल का दिन था सैटरडे का दिन और मैं घर पे बैठ के पूरा दिन चिल करने के मूड में था। तो चिल करने का क्या मतलब होता है? या तो मैं टीवी देख लूँ, या तो मोबाइल देख लूँ, या तो फिर मैं कुछ अलग काम करने लग जाऊँ। लेकिन कल मैंने क्या किया? कल मैं पूरा का पूरा दिन बस बेड पे सोया हुआ था। सोया मतलब आग बंद करके अलग दुनिया में नहीं, सो के मैं इसी दुनिया में सिर्फ पूरा दिन YouTube के शॉर्ट्स, इंस्टाग्राम जो कि मैंने अनइंस्टॉल करके रखा है, लेकिन मैं फिर भी गूगल क्रोम से उसको धप्पा धप स्क्रॉल करते जा रहा था। फिर जैसे ही मैंने पूरा दिन वेस्ट कर दिया अपना, तो सोचा कि यार अभी तो रात होने लग गई है, लेकिन अभी मुझे कुछ और करना पड़ेगा। तो इसके लिए मैंने मस्त सा बर्गर ऑर्डर किया और उसको मैं खाने लग गया और वो खाते खाते मैं कुछ और डॉक्यूमेंट्री देखने लग गया। और फिर खाने के बाद मुझे मैं सोच रहा हूँ कि यार चलो अभी सोने के लिए कोशिश करते हैं। बजे थे दस, लेकिन यार दस बज गए और मैं सो नहीं पाया। तो दस बजे से लेके चार पाँच छः बजे तक, सुबह के छः बजे तक मैंने क्या किया, मैंने वही चीज़ की जो मैंने सुबह से रात तक की थी, यानी कि मैं पूरा दिन मोबाइल पे ही था। तो कल का पहला ऐसा दिन था मेरी ज़िंदगी में जब मैंने अपना मोबाइल का स्क्रीन टाइम चेक किया तो उसका कुछ तो था बीस घंटा और चालीस मिनट। तो मैं तो कुछ ज़्यादा ही क्रेजी हो गया, क्योंकि पूरे दिन में तो सिर्फ चौबीस घंटे होते हैं, लेकिन चौबीस घंटे में से मैंने बीस घंटे और चालीस मिनट मैंने सिर्फ इंस्टाग्राम, फेसबुक और YouTube ये चीज़ें यूज़ की। और फिर मैंने सोचा कि यार ये क्या हो रहा है। और फिर जब मैं छः बजे भी सोने की कोशिश कर रहा था तो मुझे ज़रा भी नींद नहीं आ रही थी, क्योंकि मैंने पूरा दिन इतना सारा कंटेंट देख लिया था कि मैं जब सोने की कोशिश कर रहा था तो मुझे सपने में भी वही चीज़ें आ रही थी और मैं दस दस मिनट में उठ रहा था। यार ये मेरे को लगा कि यार ये ज़िंदगी में वापस कभी नहीं होना चाहिए, और अगर ये चीज़ वापस कभी हुई ज़िंदगी में तो यार ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, और फिर वो बर्बाद होने के बाद फिर कुछ मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि हम आबाद नहीं हो पाएंगे। तो मुझे ज़रूर लगता है, हो सकता है ये एक और रीज़न है कि कल मैं थोड़ा सा सैड था। मतलब कोई ऐसा स्पेसिफिक रीज़न नहीं था मेरे सैड होने का, बस मैं कल सैड था। सैड होने के बाद मुझे लगता है कि हम लोग शायद से social media, Facebook, YouTube या जो भी है मोबाइल या कंटेंट ज़्यादा कंज्यूम करने लग जाते हैं और ज़्यादा लोनली फील होने लग जाता है यार। मतलब ज़्यादा अगर मैं social media कंटेंट या YouTube कंटेंट या कोई भी कंटेंट इनफैक्ट अगर मैं पूरा दिन कंज्यूम करूँ, मतलब चौबीस घंटे में से अगर मैं बीस घंटे अगर वो कंटेंट कंज्यूम करूँ तो फिर क्या ही होने वाला है। तो ये समय पे मुझे कुछ समझ में नहीं आया कि मैं क्या करूँ। तो मैंने चुपचाप अपनी आंखें बंद की, मेडिटेशन करने का ट्राई किया, लेकिन वो मेडिटेशन से भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि मैंने गाइडेड मेडिटेशन किया था जिसमें कोई तो इंसान कुछ ना कुछ बातें कर रहा होता है और वो बातें और बातें थी। मतलब मैं पूरा दिन ऑलरेडी कुछ ना कुछ स्क्रॉल करके बातें सुन रहा था। सुबह के छः बजे तब मैं वापस किसी की बातें सुन रहा हूँ, तो मेरा दिमाग कल जो फ्राई हो गया था एक्चुअल में कल मेरा भेजा फ्राई हो गया था। कैसे तो भी मैं सो गया सुबह को छः बजे और मैं अभी उठ गया हूँ और अभी उठने के बाद मैंने थोड़ा सा ब्रेकफास्ट किया है। ब्रेकफास्ट में मतलब मैंने सिर्फ दूध पिया है और मैं बैठ गया हूँ यार मतलब वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए, क्योंकि मैंने कल एक चीज़ सोची, सुनी और मेरे दिल को मैंने समझा दी कि अगर कुछ करना है तो कंटेंट क्रिएट करना है, कंज्यूम नहीं करना है। क्योंकि अगर मैं कंज्यूम करने बैठ जाऊँ तो मैं बहुत ज़्यादा ही कंज्यूम करने लग जाता हूँ। ये चीज़ का सोल्यूशन मुझे आज तक मिला नहीं है और पता नहीं कब मिलने वाला है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि मैं जब भी मुझे कंटेंट कंज्यूम करने का मन करे मैं कुछ और करने लग जाऊँ, या तो मैं लिखने लग जाऊँ, या तो मैं कहीं चुपचाप शांत जाके बैठ जाऊँ, या तो फिर मैं कुछ तो ऐसी चीज़ करूँ कि जिसके बाद मैं कंटेंट कंज्यूम ना करूँ, क्योंकि यार ये बहुत ज़्यादा हर्ट कर रहा था मेरे ब्रेन को। और शायद मैंने पहली बार अपनी ज़िंदगी में 24 घंटे में से 20 घंटे कंटेंट कंज्यूम किए और मैं सोया ही नहीं हूँ। मतलब मैं सुबह आठ बजे उठा था और मैंने कंटेंट अगले दिन सुबह के छः बजे तक कंज्यूम किया, मतलब 20 से भी ज़्यादा घंटे हो गए, लेकिन यार कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और मैंने अपना स्क्रीन टाइम देखा तो वो डायरेक्ट खतरनाक लेवल पे पहुंच गया था। सिर्फ मोबाइल की अगर बात करें तो मोबाइल मैं पूरा दिन यूज़ कर रहा था, उसकी बैटरी ख़त्म होने के बाद उसको चार्जिंग पर रख रहा था और तभी मैं अपने लैपटॉप में स्क्रीन पे कुछ ना कुछ देख रहा था। यार ऐसा नहीं चलेगा और ये ऐसा चलना भी नहीं चाहिए, क्योंकि भाई वरना शॉर्ट ही शॉर्ट हो जाएगा। तो तुम लोग भी यार इसको ट्राई करो समझने का, और अगर पॉसिबल है तो इतना सारा कंटेंट कंज्यूम मत करो। कल मेरा पहला और आखिरी दिन था वो कि मैंने इतना ज़्यादा कंटेंट कंज्यूम किया। और एक चीज़ याद रखना, जब भी तुम सैड रहोगे तो तुम्हें सबसे ज़्यादा social media या फिर YouTube या फिर टीवी या तो ये सब देखने का मन करेगा। हैप्पीनेस में भी पब्लिक देखती है, लेकिन इतना नहीं देखती जितना कल मैंने देख लिया था। तो यार अगर तुम्हें कुछ पता है ये मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है तो प्लीज़ मुझे बताओ यार। कमेंट्स कर सकते हो तुम अगर चाहो तो, अगर ना चाहो तो ये क्या करना है तुम्हें तुम ही सोचो, क्योंकि तुम्हारी ज़िंदगी है।